नमस्कार दोस्तों, आपका Study Point YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम dhoulpur जिले के बारे में अध्ययन करेंगे। राजस्थान की दो जाट रियासतें थी। एक रियासत भरतपुर रियासत, दूसरी रियासत धौलपुर थी। ये दोनों रियासतें जाट रियासतें थी। सर्वप्रथम सत्रह सौ बयासी ईस्वी में जाट शासक कीर्त सिंह ने धौलपुर पर अधिकार किया था। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को धौलपुर राजस्थान का सत्ताईसवां जिला बना। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ बयासी को धौलपुर राजस्थान का सत्ताईसवां जिला बना। यह क्षेत्र भाषा स्थानीय भाषा में डांग कहलाता है। धौलपुर जिले को स्थानीय भाषा में डांग कहा, कहा जाता है। तोमर वंश के शासक धवल देव ने ग्यारहवीं शताब्दी में धौलपुर शहर की स्थापना की थी। धवल देव ने ग्यारहवीं शताब्दी में धौलपुर शहर की स्थापना की थी। समूहगढ़ का युद्ध धौलपुर का प्रसिद्ध युद्ध माना जाता है, जो रा का चबूतरा स्थान पर लड़ा गया। समूहगढ़ का युद्ध रा का चबूतरा नामक स्थान पर लड़ा गया। यह युद्ध दारा शिकोह तथा औरंगजेब के मध्य सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में उत्तराधिकारी के लिए लड़ा गया था। यह उत्तराधिकारी के लिए दारा शिकोह औरंगजेब के मध्य युद्ध लड़ा गया था, जिसमें औरंगजेब की विजय हुई। इस युद्ध में औरंगजेब की विजय हुई थी। धौलपुर प्रजामंडल का गठन, धौलपुर प्रजामंडल का गठन 1936 ईस्वी में किया गया। स्वतंत्रता के बाद राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया प्रथम चरण के अंतर्गत राजस्थान के चार जिले अलवर जिले, अलवर, भरतपुर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली को मिलाकर मत्स्य संघ का गठन किया गया तथा धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह ने धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह को इसका राज प्रमुख बनाया गया। धौलपुर राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला है। धौलपुर राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला माना जाता है। धौलपुर में ही धौलपुर में ही सर्वप्रथम सूर्य उदय सर्वप्रथम सूर्य उदय होता है और सर्वप्रथम अस्त भी धौलपुर जिले में ही होता है। अब हम बात करेंगे धौलपुर जिले के प्राचीन नाम की, तो उपनाम या प्राचीन नाम की बात करेंगे। धौलपुर को राजस्थान का पूर्वी प्रवेश द्वार कहा जाता है। राजस्थान का पूर्वी प्रवेश द्वार भी धौलपुर जिले को कहा जाता है। Red diamond red diamond city भी धौलपुर जिले को कहा जाता है। राजस्थान में सर्वप्रथम सूर्योदय का शहर भी धौलपुर जिले को कहा जाता है। कोठी, धौलपुर जिले का प्राचीन नाम कोठी भी है। राजस्थान सर्वप्रथम सूर्यास्त का शहर भी धौलपुर जिले को कहा जाता है। राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला, राजस्थान का सबसे पूर्वी जिला धौलपुर है। धौलपुरी धौलपुरी, धौलागिरी धौलपुर की ये प्राचीन नाम है। धौल धौलपुरी और धौलागिरी ये धौलपुर के प्राचीन नाम है। अब धौलपुर जिले का सामान्य परिचय देखिए। धौलपुर का क्षेत्रफल तीन हजार चौंतीस वर्ग किलोमीटर है। धौलपुर जिले का क्षेत्रफल तीन हजार चौंतीस वर्ग किलोमीटर है। धौलपुर जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है। धौलपुर जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है। धौलपुर में पांच तहसीलें हैं। धौलपुर जिले में पांच तहसीलें हैं। धौलपुर धौलपुर जिले में उप तहसीलों की संख्या तीन है। धौलपुर में उप तहसीलों की संख्या तीन है। धौलपुर में उपखंडों की संख्या चार है। धौलपुर जिले में ग्राम पंचायतों की संख्या एक सौ तिरपन है। धौलपुर जिला भरतपुर संभाग के अंतर्गत आता है। अब हम धौलपुर जिले के मानचित्र में स्थिति देख स्थिति जानकारी देखेंगे। अक्षांश स्थिति, धौलपुर जिले की अक्षांश स्थिति 26 डिग्री 22 मिनट उत्तरी अक्षांश से सत्ताईस डिग्री 50 मिनट उत्तरी अक्षांश तक विस्तृत है। देशांतरीय स्थिति छिहत्तर डिग्री तिरपन मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सोलह मिनट पूर्वी देशांतर तक धौलपुर जिला स्थित है। धौलपुर जिले के विधानसभा क्षेत्र, धौलपुर जिले में चार विधानसभा क्षेत्र है। एक खुद धौलपुर, दूसरा राजखेड़ा, तीसरा बांडी, चार नंबर बसेड़ी। ये धौलपुर जिले के चार विधानसभा। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार धौलपुर जिले के आंकड़े। धौलपुर के जिले की कुल जनसंख्या बारह लाख छः हज़ार पाँच सौ उन्नीस व्यक्ति धौलपुर जिले में निवास करते हैं। धौलपुर जिले का लिंगानुपात आठ सौ छियालीस है। धौलपुर जिले का लिंगानुपात आठ सौ छियालीस है। जनघनत्व तीन सौ अट्ठानवे है। धौलपुर जिले की साक्षरता उनहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत है। धौलपुर जिले की कुल साक्षरता उनहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत है। धौलपुर की महिला साक्षरता दर है चौपन पॉइंट सात प्रतिशत महिला साक्षरता दर है। धौलपुर की पुरुष साक्षरता दर इक्यासी पॉइंट दो प्रतिशत है। धौलपुर जिले के प्रमुख मेले व त्यौहार। तीर्थराज का मेला, यह मचकुंड धौलपुर में भादव सुदी षष्ठमी को मेला भरता है। तीर्थराज का मेला धौलपुर में भादव सुदी षष्ठमी को मेला भरता है। सेपऊ महादेव का मेला, सेपऊ महादेव का मेला सेपऊ धौलपुर में सेपऊ धौलपुर में फाल्गुन तथा श्रावण मास में चतुर्दशी को मेला भरता। हम हम अब हम धौलपुर जिले के प्रमुख मंदिरों के बारे में अध्ययन करेंगे। मचकुंड धौलपुर, मचकुंड धौलपुर को तीर्थों का भांजा के नाम से भी जाना जाता है। मचकुंड हिंदुओं का एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। मचकुंड धौलपुर हिंदुओं का एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है। जिस प्रकार तीर्थराज पुष्कर को तीर्थों का मामा कहा जाता है, उसी प्रकार धौलपुर जिले के मचकुंड को तीर्थों का भांजा कहा जाता है। यह तीर्थ स्थल गंध गंधमादन पर्वत पर स्थित है। ऐसा माना जाता है कि मच मचकुंड में स्नान करने से चर्म रोग दूर हो जाता है। मचकुंड में स्नान करने से चर्म रोग दूर हो जाता है हो जाता है। यहाँ प्रतिवर्ष भादवा सुदी छठ को मेला भरता है। यहाँ पे प्रतिवर्ष भादवा सुदी छठ को बहुत बड़ा मेला भरता है। दूसरा मेला है यहाँ पे है प्रसिद्ध मेला महाकालेश्वर का मेला। महाकालेश्वर का मेला यह धौलपुर के श्रमथुरा कस्बे में स्थित है। इस मंदिर में भाद्रपद शुक्ल सप्तमी से लेकर चतुर्दशी तक मेला भरता है। इस कस्बे की स्थापना तेरह सौ सत्ताईस ईस्वी में पाल वंश के शासक अर्जुन देव ने की थी। अर्जुन देव ने इसकी स्थापना की थी। राधा बिहारी मंदिर धौलपुर पैलेस के पास स्थित इस मंदिर की बारीकी बारीक नक्काशी धौलपुर के लाल पत्थर धौलपुर स्टोन से ताजमहल की तरह की गई है। यह मंदिर पर्यटन की दृष्टि से बहुत ही आकर्षक मंदिर है। सेपऊ महादेव का मंदिर सेपऊ धौलपुर में, यह मंदिर सेपऊ धौलपुर में है। यह पार्वती नदी के किनारे स्थित है। यह यहाँ एक चमत्कारी शिवलिंग भी स्थित है। अब हम धौलपुर जिले के प्रमुख दर्शनीय स्थलों के बारे में अध्ययन करेंगे। धौलपुर जिले में निहाल टावर, यह धौलपुर में स्थित है। आठ मंजिला घंटाघर है जिसे निहाल टावर कहा जाता है। इसका निर्माण आठ सौ अस्सी ईस्वी में राजा निहाल सिंह ने प्रारंभ कराया था। 1910 ईस्वी में महाराजा राम सिंह ने इसे पूर्ण कराया। निहाल सिंह ने तो इसे प्रारंभ कराया सन और महाराजा राम सिंह ने इसे पूर्ण कराया। यह भारत का सबसे बड़ा घंटाघर है। यह भारत का सबसे बड़ा घंटाघर है। इसकी आठवीं मंजिल पर मात्र छतरी है। इस घंटाघर की घड़ी का निर्माण इंग्लैंड की company Messrs Gillett Johnson Crompton द्वारा किया गया है। दूसरा यहाँ पे आता है शेरगढ़ का किला। धौलपुर का दूसरे दर्शनीय स्थल है शेरगढ़ का किला। शेर शेरगढ़ का किला का निर्माण कुषाण वंश के शासक मालदेव ने करवाया था। पाल वंश के शासक द्वारपाल अथवा देवीपाल ने ग्यारहवीं शताब्दी में इस दुर्ग का पुनर्निर्माण कराया तथा बाद में शेरशाह सूरी ने 1540 ईस्वी में इस दुर्ग को पुनः बसाया तथा इसका जीर्णोद्धार कराया। शेरशाह के नाम पर इस दुर्ग का नाम शेरगढ़ रखा गया। इसका अन्य नाम है दक्षिण का द्वारगढ़ या दक्षिण का द्वारगढ़, धौलहेरगढ़, धौलपुर दुर्ग भी इसको कहा जाता है।
शेरगढ़ का किला धौलपुर के प्रथम राजा कीर्त सिंह की राजधानी था। शेरगढ़ दुर्ग सांप्रदायिक सद्भाव के लिए भी जाना जाता है। शेरगढ़ दुर्ग किले के नाम से एक अन्य किला बारां जिले में भी है। शेरगढ़ दुर्ग या किले के नाम से एक अन्य किला बारां जिले में भी स्थित है। धौलपुर जिले के एक और दर्शनीय स्थल है तालाब शाही। धौलपुर जिले की बाड़ी तहसील में स्थित झील स्थित झील के किनारे जहांगीर के शहजादे खुर्रम जहांगीर के शहजादे खुर्रम के लिए उनके मनसबदार सले खान द्वारा निर्मित खानपुर महल, ये तालाब शाही और खानपुर महल स्थित है। अब है धौलपुर के वन्य जीव अभ्यारण्य। धौलपुर के वन्य जीव अभ्यारण्य कौन कौन से देखिए। वन विहार या वन्य जीव अभ्यारण्य, इस अभ्यारण्य की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में की गई थी। यह अभ्यारण्य हिरण, रींछ, नीलगाय, जरख, भेड़िए, बारहसिंगा आदि वन्य जीवों के लिए प्रसिद्ध है। दूसरा वन्य जीव अभ्यारण्य है रामसर सागर वन्य जीव अभ्यारण्य। इस अभ्यारण्य की स्थापना उन्नीस सौ पचपन में की गई थी। इस यह अभ्यारण्य हिरण, रींछ, नीलगाय, जरख, भेड़िए और बारहसिंगा आदि वन्य जीवों के लिए प्रसिद्ध है। तीसरा वन्य जीव अभ्यारण्य आता है केसर सागर वन्य जीव अभ्यारण्य। यह अभ्यारण्य धौलपुर जिले में स्थित है। चौथा और महत्वपूर्ण चौथा अभ्यारण्य आता है सबसे महत्वपूर्ण चंबल राष्ट्रीय घड़ियाल अभ्यारण्य। यह अभ्यारण्य राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश की सीमाओं में होने के कारण संयुक्त रूप से संचालित की संचालित है। यह भारत के तीन राज्यों में फैला हुआ है, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में। इसे घड़ियालों घड़ियालों की प्रजाति को संरक्षित करने के लिए घड़ियालों का संसार नाम से भी जाना जाता है। इसे घड़ियालों का संसार नाम से भी जाना। चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य राज्य का एकमात्र जलीय अभ्यारण्य है। यहाँ शिशुमार, चंबल गंगाई डॉल्फिन, गांगेय सूप, उदविलाप जैसे स्तनधारी जीव पाए जाते हैं। पांचवा अभ्यारण्य आता है धौलपुर वन्य जीव अभ्यारण्य, धौलपुर जिले में स्थित है। अब धौलपुर जिले के बारे में कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए। भारत का सबसे बड़ा घंटाघर निहाल टावर धौलपुर जिले में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा घंटाघर निहाल टावर धौलपुर जिले में स्थित है। राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला धौलपुर है। राजस्थान के क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला धौलपुर है। राजस्थान का प्रथम मल्टी प्रोजेक्ट सेज धौलपुर में है। राजस्थान में न्यूनतम सड़कों वाला जिला भी धौलपुर है। राजस्थान में न्यूनतम पशु संपदा वाला जिला भी धौलपुर जिला ही माना जाता है। राजस्थान में न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला भी धौलपुर ही है। देखिए धौलपुर जिले में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य और गंगा ए शाही झील, गंगा ए शाही झील, इस झील का निर्माण जहांगीर के मनसबदार सलेह खान ने करवाया था। लंबी बावड़ी, यह सात मंजिला बावड़ी की बनावट का एक बनावट एक समान है। लंबी बावड़ी, इन सातों, ये सात बावड़ियाँ हैं, इनकी बनावट लगभग एक समान है। धौलपुर का लाल पत्थर, dhoulpur स्टोन, धौलपुर के लाल पत्थर से राष्ट्रपति भवन बना हुआ है। राजस्थान में नेफ्था आधारित विद्युत संयंत्र धौलपुर में स्थित है, जिसकी क्षमता 130 मेगावाट है। धौलपुर ग्लास वर्क्स, यह निजी क्षेत्र की धौलपुर में स्थापित कंपनी है। The hitech the high technical precision glass works, यह Shri the Ganganagar sugar mill limited की सहायक कंपनी है, जिसे शराब की बोतलों का निर्माण किया जाता है। यह एक सार्वजनिक मिल है। यह एक सार्वजनिक मिल है। आगे की महत्वपूर्ण तथ्य है, the Rajasthan explosive and chemical limited, यह खाद का कारखाना धौलपुर जिले में स्थित है। भदावरी भादवरी भैंस वंश, इसका मूल उत्पत्ति स्थान है उत्तर प्रदेश। इस भैंस में दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है। सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल तो मुर्रा है और इस इस नस्ल की भैंस में भदावरी नस्ल की भैंस में सर्वाधिक वसा पाई जाती है। यह वस राजस्थान के धौलपुर एवं भरतपुर जिलों में मुख्यतः मिलती है। धौलपुर जिले का आगे का देखिए, बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा धौलपुर जिले में स्थित है। बाबू महाराज का मेला धौलपुर जिले में भरता है। तमचा शाही सिक्के धौलपुर में चलाए गए थे। बाड़ी का युद्ध सन पंद्रह सौ अठारह उन्नीस ईस्वी में राणा सांगा व इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ, जिसमें राणा सांगा को विजय प्राप्त हुई थी। ये बाड़ी नामक स्थान भी धौलपुर जिले में ही स्थित है। अब धौलपुर में विद्रोह सत्ताईस अक्टूबर अठारह सत्तावन की सत्तावन को यहाँ की जनता ने देवा गुज्जर, रामचंद्र व हीरालाल राणा के नेतृत्व में विद्रोह कर दिया। वह धौलपुर जिले पे अधिकार कर लिया, जिसे दो माह तक पटियाला नरेश ने वहाँ, जिसे दो माह बाद धौलपुर जिले पर आंदोलनकारियों ने दो माह तक घेरा डाले रखा, जिसे दो माह बाद पटियाला नरेश ने वहाँ के राजा भगवंत सिंह को आज़ाद कराया। क्रांतिकारियों से वहाँ के राजा भगवंत सिंह को आज़ाद कराया। धौलपुर प्रजामंडल, धौलपुर प्रजामंडल की स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में कृष्ण दत्त पालीवाल व ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु द्वारा की गई।
देखिए धौलपुर जिले के बारे में और जानकारी। चार जून 2015 को, चार जून 2015 2005 को, सॉरी, चार जून 2005 को भरतपुर संभाग बनाया गया। भरतपुर संभाग में भरतपुर, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर जिलों को को शामिल किया गया। धौलपुर भरतपुर संभाग में आता है। राजस्थान के सबसे पूर्व में धौलपुर जिले की राजखेड़ा तहसील का गांव सिलाना गांव है। सबसे पूर्व में राजखेड़ा तहसील का गांव सिलाना गांव है। राजस्थान का ऐसा जिला जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश दोनों को स्पर्श करती है, वह धौलपुर जिला ही है। राज्य धौलपुर जिले की नदियाँ, धौलपुर जिले की प्रमुख नदी चंबल, पार्वती और गंभीरी नदी है। अब धौलपुर जिले में और देखिए महत्वपूर्ण जानकारी। शेर शिकार गुरुद्वारा धौलपुर जिले में स्थित है। शेर शिकार गुरुद्वारा धौलपुर जिले में स्थित है। सोने का गुर्जा धौलपुर जिले में स्थित है। कमल के फूल का बाग, यह बाग मचकुंड तीर्थ स्थल के नाम से भी धौलपुर में स्थित है। धौलपुर के कमल के बाग का उल्लेख बाबर ने अपनी आत्मकथा में किया था। बाबर ने अपनी आत्मकथा में किया था। तहरीक मिल्लत यह कोटा से प्रकाशित एक पत्रिका है जो विवादग्रस्त होने के कारण धौलपुर जिला प्रशासन ने इस पर रोक लगा दी थी। भेंट भेंट ख्याल धौलपुर जिले की प्रसिद्ध है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आगे के जिल आगे के अध्ययन में हम जयपुर जिले का अध्ययन करेंगे। तो थैंक यू, धन्यवाद।